नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। Jai Shri Ram, Jai Bageshwar Dham. ऐसे ही सच्ची श्रद्धा से कमेंट में हर हर महादेव देवों के Dev Mahadev जरूर लिखे। दोस्तों, आज की कहानी बहुत ही ज्ञानवर्धक होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए। आपको ये वीडियो देखने के बाद लगेगा कि हाँ, आज हम इस वीडियो से कुछ सीख पाए हैं। तो देरी ना करते हुए कहानी की शुरुआत करते हैं। पितृपक्ष में जन्म लेने वाले बच्चे कैसे होते हैं? ऐसा होता है भाग्य और स्वभाव। शास्त्रों में पितृपक्ष के दौरान पैदा होने वाले बच्चों को लेकर कुछ खास बातें बताई गई हैं। आइए जानते हैं कि पितृपक्ष में जन्मे बच्चे अपने भाग्य में क्या-क्या लेकर आते हैं। पितृपक्ष में पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध किया जाता है। मान्यता है कि इससे उनकी आत्मा को शांति मिलती है और वो अपने वंशजों को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देकर जाते हैं। पितरों को प्रसन्न करने पितृपक्ष में पिंडदान, तर्पण और श्राद्ध करने की परंपरा है। श्राद्ध पक्ष में किसी भी अच्छे काम को करने की मनाही होती है। शास्त्रों में पितृपक्ष के दौरान पैदा होने वाले बच्चों को लेकर कुछ खास बातें बताई गई हैं। आइए जानते हैं कि पितृपक्ष में जन्मे बच्चों का भाग्य और भविष्य कैसा होता है। मान्यता है कि पितृपक्ष में जन्म लेने वाले बच्चे कुटुंब के ही दिवंगत पूर्वज होते हैं, जो किसी खास प्रयोजन से फिर से परिवार में जन्म लेते हैं। कहा जाता है कि श्राद्ध के दौरान पैदा हुए बच्चे बहुत रचनात्मक होते हैं और वे आगे चलकर परिवार का नाम रोशन करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक पितृपक्ष में बच्चे का जन्म होना बहुत शुभ होता है। यह बच्चे बेहद रचनात्मक होते हैं और अपनी कला के जरिए खूब मान सम्मान कमाते हैं। श्राद्ध पक्ष में जन्मे बच्चों पर पितरों का विशेष आशीर्वाद रहता है और वो अपने जीवन में खूब तरक्की करते हैं। ये बच्चे अपने परिवार में खूब सारी खुशियां और समृद्धि लेकर आते हैं। माना जाता है कि इन बच्चों के भाग्य से परिवार के अच्छे दिन आते हैं। इन बच्चों में बहुत कम उम्र में ही जिम्मेदारी का बोध हो जाता है। उज्जवल होता है भविष्य। माना जाता है कि पितृपक्ष में जन्मे बच्चे अपने ही कुल के पूर्वज होते हैं। पितरों की कृपा से इनका भविष्य बहुत उज्जवल होता है। पितृपक्ष में जन्मे बच्चे अपने घर परिवार से बहुत लगाव रखते हैं।
यह बच्चे अपने उम्र की तुलना में ज्यादा समझदार होते हैं। Pitrapaksha में जन्मे बच्चे कम उम्र में ही बहुत ज्ञानी हो जाते हैं। इस कारण कहा जाता है कि Pitrapaksha में जन्मे बच्चों का यश काफी दूर तक फैलता है। हालांकि इस पक्ष में जन्मे बच्चों की कुंडली में चंद्रमा की स्थिति कमजोर होती है, लेकिन ज्योतिषीय उपायों से इसे मजबूत किया जा सकता है। दोस्तों, ये जानकारी आपके कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद आपका। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ।